दीक्षा ksha 7 हिंदी हम पढ़ेंगे सातवीं क्लास की, और जो आज पाठ पढ़ेंगे उसका नाम है स्वतंत्र भारत के परमवीर। प्रस्तुत पाठ में देश के परमवीर चक्र विजेता सैनिकों के शौर्य का वर्णन किया गया है। रमेश ksha 7 में पढ़ता है। उसके दादा भारतीय सेना में सूबेदार मेजर पद से अवकाश ग्रहण कर घर आ गए हैं। रमेश प्रतिदिन शाम को युद्धों से संबंधित रोचक घटनाएं दादा से सुनता रहता है। दादाजी को सेना में बहादुरी के लिए सेना मेडल मिला हुआ है। दादाजी से सुनी कहानियों को रमेश स्कूल में अपने कक्षा के दोस्तों रहमान, केशव तथा मंजरी को सुनाता रहता है। एक दिन रमेश के इन मित्रों ने तय किया कि वे रमेश के घर जाकर दादाजी से मिलेंगे और उनसे युद्ध संबंधी ढेर सारी जानकारियाँ प्राप्त करेंगे। सभी बच्चे दादाजी से मिलने रमेश के घर पहुंचते हैं। प्रस्तुत है दादाजी के साथ बच्चों की वार्ता का एक अंश। बच्चे, दादाजी प्रणाम। दादाजी, बच्चों खुश रहो, मुझे पता था कि आज तुम लोग आने वाले हो, आओ सब लोग मेरे पास बैठो। रमेश, दादाजी ये सभी मेरे सबसे अच्छे मित्र हैं। ये सभी देश की रक्षा में वीर जवानों के योगदान के बारे में जानना चाहते हैं। दादाजी, ठीक है बच्चों, तुम क्या जानना चाहते हो? केशव, दादाजी आपको सेना में बहादुरी के लिए सेना मेडल मिला हुआ है, हम जानना चाहते हैं कि भारतीय सेना का सबसे बड़ा सम्मान कौन सा है? दादाजी, हमारे देश में सैनिकों को दिए जाने वाले पदकों में परमवीर चक्र भारत का सर्वोच्च सैन्य अलंकरण है, जो दुश्मनों के बीच में उच्च कोटि की शूरवीरता एवं त्याग के लिए प्रदान किया जाता है। इस पुरस्कार की स्थापना 26 जनवरी 1950 को की गई थी, जब भारत गणराज्य घोषित हुआ था। रहमान, दादाजी परमवीर चक्र सम्मान सबसे पहले किसे प्रदान किया गया था? दादाजी, सबसे पहला परमवीर चक्र सम्मान मेजर सोमनाथ शर्मा को दिया गया था। रहमान, उनके बारे में हमें विस्तार से बताइए। दादाजी, हमने उन्हें देखा तो नहीं है, किंतु हमारी यूनिट में उनकी बहादुरी की चर्चा अक्सर होती रहती है। मेजर सोमनाथ शर्मा का जन्म हिमाचल प्रदेश के कांगड़ा में 31 जनवरी 1923 को हुआ था। उनके पिता मेजर जनरल अमरनाथ शर्मा थे। मेजर सोमनाथ 3 नवंबर 1947 को अपनी कंपनी के साथ कश्मीर घाटी के बडगांव के गश्त पर थे। बडगांव में गश्त पर थे। लगभग 500 की संख्या में दुश्मनों ने उन्हें तीन तरफ से घेर लिया। युद्ध में कंपनी की सैनिक तेजी से हताहत होने लगे। मेजर शर्मा ने अपने सैनिकों का हौसला बढ़ाते हुए बहादुरी के साथ दुश्मनों का सामना करने को कहा। स्वयं गोलीबारी की परवाह न करते हुए वे कपड़े की मदद से अपने वायुयानों को दुश्मनों के ठिकानों का संकेत देते रहे। जब सैनिकों की संख्या कम होने लगी तब वे स्वयं मशीन गन की मैगजीन भरकर सैनिकों तक पहुंचाने लगे। उस समय उन्होंने अपने बाएं हाथ में चढ़े प्लास्टर की भी परवाह न की। तभी अचानक एक बम उनके करीब आ गिरा और वे शहीद हो गए। शहीद होने से पहले उन्होंने ब्रिगेड हेडक्वार्टर को अंतिम मैसेज दिया था, दुश्मन हमसे केवल पचास गज की दूरी पर है, हमारे सैनिक शहीद होते जा रहे हैं, हम भारी गोलीबा गोलीबारी के बीच हैं, किंतु हम पीछे नहीं हटेंगे और अंतिम सैनिक अंतिम गोली रहने तक लड़ेंगे। मंजरी, दादाजी, रमेश ने मुझे बताया था कि आपने कारगिल युद्ध में दुश्मनों के दांत खट्टे कर दिए थे। कारगिल युद्ध में किन शूरवीरों को परमचक परमवीर चक्र दिया गया? दादाजी, कारगिल की लड़ाई बहुत विपरीत परिस्थितियों में लड़ी गई थी। दुश्मन की चालाकी और विश्वासघात से हम अनजान थे। हमारी सेना के जवानों ने हर परिस्थिति का सामना करते हुए विजय प्राप्त की। मैं तुम्हें अपने उत्तर प्रदेश के रणबांकुरे कैप्टन मनोज पांडे के बारे में बताता हूँ। कैप्टन मनोज पांडे का जन्म 25 जून 1975 को सीतापुर, उत्तर प्रदेश में हुआ था। इनके पिता का नाम गोपीचंद्र तथा माता का नाम मोहिनी था। कारगिल युद्ध के दौरान खालूबार को फतेह करने का जिम्मा कैप्टन मनोज पांडे की कंपनी को दिया गया था। कैप्टन पांडे को युद्ध में कंपनी की अगुवाई करते हुए आगे बढ़ना था। जैसे ही कंपनी आगे बढ़ी, उन पर दो तरफ की पहाड़ियों से, जिन पर दुश्मनों ने अपना बंकर बना रखा था, जबरदस्त गोलीबारी होने लगी। उन्होंने तुरंत हवलदार भीम बहादुर की टुकड़ी को आदेश दिया कि वे दाहिनी तरफ के दो बंकरों पर हमला कर उन्हें नाकाम करें। वे स्वयं बाईं तरफ के चार बंकरों को नष्ट करने के लिए आगे बढ़े। एक के बाद एक करके चार दुश्मनों को मार गिराया। इस कार्रवाई में वे बुरी तरह से जख्मी हो गए थे, किंतु वे इसकी परवाह किए बिना दो बंकरों को नष्ट करते हुए तीसरे बंकर की ओर बढ़े। उसे नष्ट कर जब चौथे बंकर की ओर बढ़कर बढ़, बढ़कर उसे नष्ट करने के लिए आक्रमण किया, तभी दुश्मन की गोली उनके माथे पर लगी और वे शहीद हो गए। किंतु उनके द्वारा फेंके गए ग्रेनेड से चौथा बंकर भी नष्ट हो गया। उनकी इस वीरता के लिए उन्हें परमवीर चक्र से सम्मानित किया गया। केशव, कैप्टन मनोज पांडे के बारे में हमने भी समाचार पत्रों में पढ़ा था। देश के लिए कुर्बान होने वाले इन वीर जवानों जवानों को हम सलाम करते हैं। दादाजी, क्या कारगिल युद्ध में उत्तर प्रदेश के अन्य सैनिकों को भी यह सम्मान मिला है? दादाजी, हाँ मिला है ना। उत्तर प्रदेश के निवासी ग्रेनेडियर योगेंद्र सिंह यादव को सबसे कम आयु में परमवीर चक्र से सम्मानित होने का गौरव प्राप्त है। इनका जन्म बुलंदशहर जनपद के औरंगाबाद अहीर गांव में 10 मई 1980 को हुआ था। सन उन्नीस सौ निन्यानवे ईस्वी में जम्मू कश्मीर के कारगिल क्षेत्र की 16 से अठारह हजार फुट ऊंची पहाड़ियों पर पाकिस्तानी घुसपैठियों ने कब्जा जमा लिया था। इन घुसपैठियों ने श्रीनगर को लेह से जोड़ने वाले महत्वपूर्ण राजमार्ग पर गोलीबारी आरंभ कर दी। दो जुलाई को commanding officer colonel Kushal Thakur के नेतृत्व में ग्रेनेडियर योगेंद्र को टाइगर हिल पर कब्जा करने का आदेश मिला। दल में ग्रेनेडियर योगेंद्र सिंह यादव सहित सात कमांडो शामिल थे। टाइगर हिल पर घुसपैठियों की तीन चौकियाँ बनी थी। पहले मुठभेड़ में पहली चौकी पर कब्जा कर सात कमांडो वाला दल आगे बढ़ा। कुछ ही दूर आगे बढ़ने पर दुश्मन की ओर से अंधाधुंध गोलीबारी आरंभ हो गई, जिसमें दो सैनिक शहीद हो गए। दोनों सैनिकों को वापस छोड़ शेष पाँच जमा जवा जाबाज जाबाज सैनिक आगे बढ़े, किंतु पुनः एक भीषण मुठभेड़ हुई, जिसमें चार कमांडो और शहीद हो गए और बचे केवल योगेंद्र सिंह योगेंद्र सिंह यादव। हालाँकि वह भी बुरी तरह घायल थे। उनके एक हाथ उनके हाथ में एक और जांघ में दो गोली लगी थी। उनके बाएँ हाथ की हड्डी टूट गई थी और हाथ में हाथ ने काम करना बंद कर दिया था। फिर भी वे हिम्मत नहीं हारे। हाथ की बेल्ट से हाथ को बेल्ट से बांधकर कोहनी के बल चलना आरंभ किया और इस स्थिति में भी कई घुसपैठियों को मार गिराया। इस प्रकार दूसरी चौकी पर भी कब्जा हो गया। योगेंद्र सिंह ने अकेले ही अपने अदम्य साहस का परिचय देते हुए चौकी पर शेष बचे घुसपैठियों को मार गिराया और तीसरी चौकी पर भी कब्जा कर लिया। इसी बीच उन्होंने पाकिस्तानी कमांडर की आवाज़ सुनी, जो अपने सैनिकों को 500 फुट नीचे भारतीय चौकी पर हमला करने के लिए आदेश दे रहा था। इस जानकारी को अपनी चौकी तक पहुँचाने के लिए अपनी जान की बाजी लगाकर योगेंद्र सिंह ने पत्थरों पर लुढ़कना प्रारंभ किया तथा जानकारी देने में सफल भी रहे, जिससे दुश्मनों को खदेड़ कर भारतीय चौकी को बचा लिया गया। तो इस वीडियो में हम यहीं तक पढ़ेंगे, इसके आगे का अगली वीडियो में पढ़ेंगे। आप अगली वीडियो ज़रूर देखिएगा, क्योंकि अगली वीडियो में इस पार्ट को पूरा करके इस पार्ट के जो क्वेश्चन आंसर्स हैं वो भी डालेंगे, तो क्वेश्चन आंसर्स भी आपको अगली वीडियो में ही मिलेंगे।